नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं S P N nine news. N D A के साथ जुड़ते ही सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी अध्यक्ष ओपी राजभर को मंत्री पद मिल जाता है। जिस लालसा में, जिस उम्मीद में ओपी राजभर इंतजार कर रहे थे कि यहाँ पर पार्टियां तो हमने बदली, जहां पर हमने पार्टियां बदल कर तय भी किया कि चुनाव जीतेंगे या नहीं, लेकिन मंत्री कब बनाया जाएगा इसको लेकर काफी चर्चाएं होती हुई नजर आई थी। लेकिन देखा गया कि योगी कैबिनेट में लगभग आठ सदस्यों की जगह खाली थी, जिसमें लगभग यहां पर योगी कैबिनेट में चार सदस्यों ने मंत्री पद की शपथ ली। इन शपथ के दौरान दारा सिंह चौहान भी थे, अनिल कुमार भी थे, सुनील शर्मा भी थे और थे ओपी राजभर। ओपी राजभर ने मंत्री पद की शपथ ले ली, लेकिन एक तस्वीर उनकी सबसे ज्यादा चर्चाओं में देखी जा रही है। वो तस्वीर आजाद समाज पार्टी के प्रमुख chandrashekhar azad उर्फ रावण के साथ है। ओपी राजभर का रिश्ता chandrashekhar azad से हमेशा से नरमी के साथ देखा गया है। दोनों एक साथ मंच पर भी नजर आए हैं, एक साथ मुलाकात करते हुए भी देखे गए हैं और एक ही समाज के विकास के बारे में सोचते हुए भी नजर आए हैं। एस सी, एस टी, दलित, आदिवासी, पिछड़ा वर्ग, तमाम इन वर्गों के बारे में ना सिर्फ chandrashekhar azad ने सोचा है बल्कि सोचा है om prakash rajbhar ने भी। कभी भी chandrashekhar azad के खिलाफ ओपी राजभर नहीं गए। एक बार फिर से लोकसभा चुनाव नजदीक है तो फिर से इनकी तस्वीरें, इनकी मुलाकात और इन दोनों के बारे में चर्चा फिर से होती हुई नजर आ रही है। आपको अट्ठाईस जून दो हज़ार तेईस का वो मामला तो याद होगा जब सहारनपुर के देवबंद में chandrashekhar azad ravan को गोली लगी थी। काफिला जा रहा था, गाड़ी में मौजूद थे chandrashekhar azad, गोली दाग दी जाती है, गोली छूकर निकल जाती है। उसके बाद तमाम विपक्षी पार्टियों की तरफ से chandrashekhar azad को यहां पर देखने की बातें भी कही गई, ट्वीट के माध्यम से स्वास्थ्य कामना की भी बात की गई। तो वहीं ओपी राजभर एक बड़ी बात कहते हुए नजर आए थे कि एक चंद्रशेखर को मारोगे तो सौ chandrashekhar azad आपके सामने खड़े हो जाएंगे, यानी कि वो chandrashekhar azad का समर्थन करते हुए नजर आए थे। दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव के दौरान भी जब वो समाजवादी पार्टी के साथ जुड़े थे तब भी ओपी राजभर ने समाजवादी पार्टी के जरिए chandrashekhar azad को ऑफर दिया था कि गठबंधन में आ जाइए। तब समाजवादी पार्टी यहां पर कई पार्टियों के साथ मिलकर विधानसभा का चुनाव लड़ी थी, जिसमें से आर एल डी भी थी, इसमें से सुभाषपा भी थी, इसमें से शिवपाल की जो नाराजगी देखी गई थी वो नाराजगी दूर हुई। तो प्रसपा की बात करें तो वो भी यहाँ पर आए। यहाँ पर एन सी पी, टी एम सी तमाम दल मिले थे जो विधानसभा का चुनाव दो हज़ार बाईस का लड़ते हुए नजर आए थे। जब ओपी राजभर के जरिए chandrashekhar azad को ये कहा गया था कि आप गठबंधन कर लीजिए, यहाँ पर आपको दो से तीन सीटें दी जाएंगी, एम एल सी भी बनाया जाएगा, मंत्री भी बनाया जाएगा, सारी बातें होती हुई नजर आई थी, लेकिन chandrashekhar azad ने गठबंधन से इनकार कर दिया था। अब फिर से चर्चाएं हो रही हैं कि क्या समाजवादी पार्टी chandrashekhar azad को नगीना सीट देती हुई नजर आएंगी, क्या op rajbhar जो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए, अगर मनचाही सीटें उन्हें नहीं मिली, क्योंकि तीन से चार सीटों का दावा वो कर रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, एन डी ए की तरफ से कहा जा रहा है कि मात्र एक सीट उन्हें दी जाएगी। अब देखना होगा op rajbhar chandrashekhar azad Samajwadi party की तरफ बढ़ते हैं दोबारा से या फिर नहीं। इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय बनती है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें S P N nine news. धन्यवाद।